नमस्कार, हेल्टिप्स चैनल में आपका स्वागत है, दोस्तों मेरे चैनल को ज़्यादा सिस्क्राइक करें, लाइक करें और शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स से जनकारे लेकर आते हैं, जो आपके लिए जाना बहुत इंपोटन्ट और आपके लिए आपदायक साबित होते हैं, तो चलिए दोस्तों आईए, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास, आज हम आपको एक ऐसी क्रीम से मिलवाएंगे, जो साथ दिन में आपको गोरापन देने का दावा करती है, तथा वीडियो के एंड में मैं आपको एक ऐसी होम रिमिड चिया दोस्तों इतना तो आप चेहरे के लिए करी सकते हो, दोस्तों इसकी कमपनी की बात करें तो यह इंडिया की ही कमपनी है, नाम से भी आपको पता चल गया होगा, कमपनी का नाम है ज्यादा फेमस नहीं है, लेकिन अच्छे प्रोड़क्स बनाती है, हर्बल प्रोड़ बनाती है और यह क्रीम में सारे आयरुवेदिक तत्वों से ही बनकर मिली है जिया दोस्तों यदि आप ये क्रीम का इस्तेमाल करोगे तो आपको कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों इसको कौन कौन यूज करता है जिया दोस्तों ये फेस की डागनेस को कम करती है तता ये हमारे स्किन की उपरवली परत को भी हटा देती है जिससे हमारे स्किन गोरी होने लगती है तता आपको यदि pigmentation की problem होती है तो उसको भी ठीक कर देती है दोस्तो खास बात यहाँ है कि साथ में आपके चेहरे पर spots हो जाते हैं तो यह उनको भी reduce करती है दोस्तो मेरे हिसाब से यह काफी अच्छी cream है आप इसको buy कर सकते हो जिया दोस्तो यदि आपकी city में आपको यह cream नहीं मिलती है तो आप इसे online भी मंगवा सकते हैं चलिए दोस्तो आप बात करते हैं home remedy के बारे में जो कि मैंने आपको starting में बोला था कि home remedy मैंने आपको सबसे last में बताऊंगी जिया दोस्तो आपको आवश्रकता पड़ेगी salt की और एक lemon की जिया दोस्तो यह बहुत ही खास है नीमू का तो आपको पता ही होगा vitamin C अधिक मात्रा में पाया जाता है लेकिन skin के लिए यह बहुत अच्छा होता है dark spots को कम करने के लिए बहुत useful है और नमक में भी बहुत सारे ऐसे तत्व पाई जाते हैं जो की skin के लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मंद होते हैं तो दोस्तो क्या करना है आपको नमक के अंदर नीमू का रस निचोड़के आपको provide करना है इसमें और थोड़ा mix up करना है mix up करने के बाद में आपको चहरे पर उसको skin पर जहाँ पर आपको गोरपन चाहिए वहाँ पर apply करना है थोड़े दिर इसको apply करने के लिए रहने दिनना है और हलका हलका scrub करना है चार से पांच मिनट बाद इसको गरम पानी से धो लेना है जया दोस्तो आप खुद ही देख लेना जब आप अपना ही और वीडोज बनाने के प्रेना मिलती है